हेलो, आज हम इस वीडियो में hlookup formula के बारे में जानेंगे। पिछली वीडियो में हमने बी लुकअप के बारे में जाना। तो बी लुकअप का मतलब होता है वर्टिकली लुकअप और hlookup का मतलब होता है हॉरिजॉन्टली लुकअप। बी लुकअप में हम डेटा को वर्टिकली देखते हैं। ये देखो, जैसे ये कॉलम है, ये वर्टिकली है, इस तरह से हम डेटा को ढूंढ के लाते हैं। hlookup में क्या होता है, hlookup में हम हॉरिजॉन्टली डेटा को देखते हैं। जैसे ये हॉरिजॉन्टली है, यहाँ पे name, row number, English, Hindi, maths, तो ये हॉरिजॉन्टली यहाँ पे दिया गया है। तो इस वीडियो को हम यहाँ पे आसानी से समझेंगे कि hlookup काम कैसे करता है। इसको यहाँ पे एग्जांपल्स के जरिए समझेंगे। जैसे यहाँ पे बी लुकअप, इसको देखते हैं। बी लुकअप पे क्लिक किया तो जब हम बी लुकअप में काम करते हैं तो हम जो नंबरिंग देते हैं, यहाँ पे कॉलम को नंबरिंग देते हैं। जैसे ए कॉलम को यहाँ पे वन नंबर दिया, बी कॉलम को यहाँ पे टू नंबर दिया, सी को थ्री, डी को फोर और ई को फाइव। लेकिन जब हम hlookup फार्मूला यूज़ करेंगे, ये देखो यहाँ पे hlookup शीट पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम रो को नंबरिंग देंगे। ये देखो, जैसे ये फर्स्ट रो है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, ये फिफ्थ है। इस प्रकार हम ये रोज़ को यहाँ पे नंबरिंग देंगे। तो hlookup में भी हम डेटा को दो तरह से ढूंढ सकते हैं। यहाँ पे फर्स्ट मेथड जो है वो यहाँ पे फार्मूला टैब पे जाएंगे, इसके बाद इंसर्ट फंक्शन पे जाएंगे। इंसर्ट फंक्शन पे जाने के बाद यहाँ पे सर्च फॉर ए फंक्शन, यहाँ पे हम सर्च करेंगे। तो यहाँ पे हम hlookup सर्च करेंगे। तो इसके लिए hlookup यहाँ पे लिखेंगे। ये hlookup यहाँ पे लिखा, इसके बाद गो पे क्लिक करेंगे। गो पे क्लिक करने के बाद hlookup यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे ये फंक्शन आर्गूमेंट डायलॉग बॉक्स यहाँ पे आ जाएगा। इसमें सबसे पहले जो है यहाँ पे लुकअप वैल्यू ये हम यहाँ पे भरेंगे। तो लुकअप वैल्यू में हमने क्या यहाँ पे ढूंढना है, जैसे ये रो नंबर ये ढूंढना है तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे। रो नंबर यहाँ पे क्लिक करेंगे। ये देखो रो नंबर ये सेल पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा सी टू। इसके बाद नीचे टेबल एरे दिया गया है, यहाँ पे हम कर्सर को रखेंगे। तो टेबल एरे जो है इस सारे टेबल को सिलेक्ट करेंगे। ये देखो सारा टेबल हमने सेलेक्ट किया। सेलेक्ट करने के बाद ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी A two colon F eleven. इसके बाद फिर नीचे यहाँ पे कर्सर रखेंगे, यहाँ पे दिया गया है रो इंडेक्स नंबर कि ये जो रो नंबर है ये किसका ढूंढ के लाना है, तो यहाँ पे नेम दिए गए हैं किस नेम का रो नंबर ढूंढ के लाना है। सपोज करो हमें यहाँ पे रोकी, ये जो रोकी है इसको यहाँ पे नंबरिंग दी गई है सिक्स।
तो रॉकी सिक्स नंबर पे है, तो इसका रो नंबर हमें चाहिए, तो यहाँ पे हम रो इंडेक्स नंबर पे सिक्स भरेंगे। ये सिक्स भरा, भरने के बाद यहाँ पे रेंज लुकअप, इसके बाद यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे फॉल्स। ये फॉल्स लिखा, फॉल्स लिखने के बाद रिजल्ट जो है यहाँ पे शो कर देता है ये, ये देखो टू जीरो फाइव ये रिजल्ट है, ये रो नंबर यहाँ पे आ गया है। अगर हम ये इसको यहाँ पे देखना चाहते हैं तो हम यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे। ये ओके पे क्लिक किया तो ओके पे क्लिक करने के बाद टू जीरो फाइव ये रो नंबर यहाँ पे आ जाएगा। तो जो नंबर हमने hlookup फार्मूला में भरा था, ये यहाँ पे नंबर जो भरा था सिक्स भरा था, तो सिक्स जो है रोकी है और इसका रो नंबर जो है टू जीरो फाइव है। तो यहाँ पे रो नंबर यहाँ पे ढूंढ के आ गया कि टू जीरो फाइव ये रोकी का रो नंबर है। तो इस तरह से हम यहाँ पे hlookup इंसर्ट फंक्शन के जरिए भी कर सकते हैं। इसके बाद हम बी लुकअप को सेकंड मेथड से करेंगे। तो सेकंड मेथड के जरिए हम यहाँ पे ये जैसे ये बिमल दिया गया है, बिमल का रो नंबर हमने ढूंढना है, तो इसको ढूंढने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे hlookup फार्मूला यूज़ करेंगे। तो इसको यूज़ करने के लिए यहाँ पे क्लिक करेंगे, इक्वल टू लिखा, इक्वल टू लिखने के बाद यहाँ पे hlookup फार्मूला यूज़ करेंगे, hlookup ये नीचे आ जाएगा। ये देखो यहाँ पे डबल क्लिक किया, डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे लुकअप वैल्यू, तो लुकअप वैल्यू में हमने क्या ढूंढना है, रो नंबर, यहाँ पे रो नंबर दिया गया है, रो नंबर सेल पे क्लिक करना है। ये देखो सबसे ऊपर यहाँ पे रो नंबर दिया गया है, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा सी टू। सी टू आने के बाद आगे दिया गया कोमा, तो कोमा लगाएंगे। इसके बाद आगे है यहाँ पे टेबल एरे, जो टेबल एरे है इस सारे टेबल को हम सेलेक्ट करेंगे। ये सारा टेबल सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद फिर यहाँ पे कोमा है, कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद यहाँ पे दिया गया है रो इंडेक्स नंबर, तो किस रो से हमने डेटा को ढूंढ के लाना है। तो सपोज करो ये जो नंबरिंग है फाइव, यहाँ से हमें डेटा चाहिए, जैसे ये बिमल का डेटा चाहिए, तो जो बिमल का डेटा है यहाँ पे इसको नंबरिंग दी गई है फाइव, तो हम यहाँ पे फाइव भरेंगे। ये फाइव लिखा, फाइव लिखने के बाद फिर कोमा लगाएंगे। कोमा लगाने के बाद आगे दिए गया है रेंज लुकअप, तो रेंज लुकअप में दो ऑप्शन आ जाएंगे, एक है ट्रू, जो ट्रू होता है वो अप्रोक्सीमेट मैच होता है, और एक है फॉल्स, जो फॉल्स होता है एग्जैक्ट मैच होता है। तो यहाँ पे हम फॉल्स लिखेंगे, फॉल्स पे डबल क्लिक किया, ये देखो डबल क्लिक किया, फॉल्स यहाँ पे आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, ब्रैकेट बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो टू जीरो फोर यहाँ पे रो नंबर आ जाएगा। तो ये रो नंबर किसका है, ये रो नंबर यहाँ पे बिमल का है। ये देखो हमने यहाँ पे फाइव ये नंबरिंग यहाँ पे भरी थी और ये जो बिमल है इसका रो नंबर टू ज़ीरो फोर है, तो यहाँ पे ये टू ज़ीरो फोर यहाँ पे आ गया। सपोज करो हमें ये मोहित है, मोहित के हिंदी में कितने नंबर है ये हमने यहाँ पे ढूंढने हैं, तो इसको hlookup फार्मूला के जरिए करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद इक्वल टू ये लिखा, लिखने के बाद hlookup ये नीचे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद लुकअप वैल्यू, तो जो लुकअप वैल्यू है हमने ये हिंदी सब्जेक्ट है इसके मार्क्स देखने हैं, किसके देखने हैं, मोहित के देखने हैं। तो यहाँ पे हम हिंदी ये जो टॉप में दिया गया है इस सेल पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक किया, ये सेल नेम यहाँ पे आ जाएगा ई टू। ई टू के बाद फिर कोमा लगाएंगे, कोमा लगाने के बाद दिया गया आगे टेबल एरे, तो टेबल एरे ये जितना भी यहाँ पे डेटा दिया गया है इस सारे को सिलेक्ट करेंगे, ये सारा यहाँ पे आ जाएगा A two colon F eleven, ये यहाँ पे आ गया। इसके बाद फिर यहाँ पे कोमा लगाएंगे, कोमा लगाया, कोमा लगाने के बाद आगे दिया गया है रो इंडेक्स नंबर, ये मोहित इसके हिंदी के नंबर ढूंढने हैं, तो ये जो नंबरिंग है मोहित यहाँ पे टेन है, तो ये टेन यहाँ पे हमने लिखना है, तो यहाँ पे टेन लिखा। लिखने के बाद फिर कोमा लगाएंगे, कोमा लगाया, कोमा लगाने के बाद आगे दिया गया है रेंज लुकअप, तो यहाँ पे हम फॉल्स यहाँ पे डबल क्लिक करेंगे। डबल क्लिक करने के बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ब्रैकेट को बंद करने के बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो ये मोहित के यहाँ पे हिंदी सब्जेक्ट में 69 नंबर है, तो यहाँ पे 69 यहाँ पे ढूंढ के आ गया। तो इस तरह से हम यहाँ पे hlookup फार्मूला के जरिए डेटा को फिल्टर कर सकते हैं। इसके बाद इसको डिलीट करते हैं, ये, ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद हम अगला एग्जाम्पल करेंगे। सपोज करो यहाँ पे हम जो भी भरें, जैसे ये रो है, रो में क्या क्या लिखा हुआ है, जैसे नेम लिखा हुआ है, रो नंबर लिखा हुआ है, इंग्लिश लिखा हुआ है, हिंदी लिखा हुआ है, मैथ्स लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है। अगर हम ये चाहते हैं यहाँ पे जो भी हम भरें, जैसे नेम भरें तो नेम आ जाए, रो नंबर भरें तो रो नंबर आ जाए, इंग्लिश सब्जेक्ट भरें तो इंग्लिश सब्जेक्ट के मार्क्स आ जाए, हिंदी भरें तो हिंदी के मार्क्स यहाँ पे आ जाए, मैथ्स सब्जेक्ट भरें तो ये मैथ्स सब्जेक्ट के मार्क्स यहाँ पे आ जाएं। तो इसको करने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे क्लिक किया, क्लिक करने के बाद hlookup फार्मूला यूज़ करेंगे। यहाँ पे इक्वल टू लिखा, इक्वल टू लिखने के बाद hlookup ये नीचे आ जाएगा, यहाँ पे डबल क्लिक किया। डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे लुकअप वैल्यू, तो लुकअप वैल्यू यहाँ पे क्लिक करेंगे, ये एच थ्री सेल नेम में आ जाएगा, क्योंकि हम जो भी यहाँ पे भरें वो यहाँ पे आ जाए। तो एच थ्री यहाँ पे आ गया है। एच थ्री आने के बाद यहाँ पे कोमा लगाएंगे, कोमा लगाया, कोमा लगाने के बाद यहाँ पे दिया गया टेबल एरे, तो टेबल एरे ये सारा टेबल हम सेलेक्ट करेंगे, ये सेलेक्ट किया, ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी A two colon F eleven, ये रेंज यहाँ पे आ गई। इसके बाद फिर कोमा लगाएंगे, कॉमा लगाने के बाद आगे दिया गया है रो इंडेक्स नंबर। हमें यहाँ पे रो नंबर चाहिए। किसका रो नंबर चाहिए? यहाँ पे सपोज करो रमन का रो नंबर चाहिए कि रमन का रो नंबर क्या है। तो यहाँ पे हम रो इंडेक्स नंबर, यहाँ पे ये जो नंबर दिया गया है टू, तो ये टू यहाँ पे लिखेंगे। ये टू लिखा। टू लिखने के बाद फिर कॉमा लगाएंगे। कॉमा लगाने के बाद रेंज लुकअप में फॉल्स पे डबल क्लिक करेंगे, यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा। इसके बाद ब्रैकेट को बंद करेंगे, ये ब्रैकेट बंद की, एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो यहाँ पे एरर आ जाएगी, लेकिन ये एरर तब दूर होगी जब हम यहाँ पे कुछ लिखेंगे। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, रो नंबर। तो रो नंबर जब हम यहाँ पे लिखेंगे तो ये रमन हमने यहाँ पे भरा था नंबर, ये रो इंडेक्स नंबर पे टू भरा था, तो रमन है टू में, तो इसका रो नंबर टू जीरो वन है। यहाँ पे लिखेंगे हम रो नंबर, ये रो नंबर लिखा। रो नंबर लिखने के बाद जब हम एंटर प्रेस करेंगे तो रो नंबर यहाँ पे आ जाएगा। ये देखो एंटर प्रेस किया, एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो टू जीरो वन, ये रो नंबर किसका है, ये रमन का रो नंबर है, जो कि हमने रो इंडेक्स नंबर पे टू भरा था। तो टू जो रो है रमन है और इसका रो नंबर ये है, तो यहाँ पे टू जीरो वन यहाँ पे आ गया है। इसके बाद अगर हम ये रमन है इसके इंग्लिश सब्जेक्ट में कितने नंबर है ये देखना चाहते हैं, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इंग्लिश लिखेंगे। ये देखो इंग्लिश यहाँ पे लिखा, इसके बाद एंटर प्रेस करेंगे। तो एंटर प्रेस करने के बाद ये देखो इंग्लिश सब्जेक्ट में इसके 86 नंबर हैं। इसके बाद यहाँ पे हिंदी सब्जेक्ट के नंबर देखना चाहते हैं रमन के, तो यहाँ पे हिंदी लिखेंगे, ये हिंदी लिखा, एंटर प्रेस करेंगे तो हिंदी में ये देखो 88 मार्क्स हैं, 88 यहाँ पे मार्क्स आ जाएंगे। इसके बाद मैथ्स यहाँ पे लिखेंगे, ये देखो मैथ्स यहाँ पे लिखा, एंटर प्रेस किया तो मैथ्स में 58 मार्क्स यहाँ पे आ गए। तो इस तरह से हम यहाँ पे मार्क्स ढूंढ सकते हैं। इसके बाद अगर हम ये चाहते हैं कि ये जो यहाँ पे मैथ्स लिखा हुआ है इसकी जगह यहाँ पे ये सभी की लिस्ट बन के आ जाए, जैसे नेम है, रोल नंबर है, इंग्लिश है, हिंदी है, मैथ्स है, यहाँ पे ये लिस्ट बन के आ जाए सभी की। तो लिस्ट को बनाने के लिए हम क्या करेंगे, डेटा टैब पे जाएंगे। यहाँ पे डेटा टैब पे जाने के बाद डेटा वैलिडेशन, इसके मोर बटन पे क्लिक करेंगे। मोर बटन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन आ जाएंगे। डेटा वैलिडेशन यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अलाउ, यहाँ पे हमें क्या चाहिए, तो हमें लिस्ट बनानी है, तो यहाँ पे लिस्ट पे क्लिक करेंगे। लिस्ट पे क्लिक करने के बाद फिर हम यहाँ पे सोर्स पे जाएंगे, यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसको डिलीट करेंगे। ये डिलीट किया। डिलीट करने के बाद यहाँ पे ये दोनों को इनको चेक करेंगे। ये चेक किया। चेक करने के बाद क्या होता है, यहाँ पे ड्रॉप डाउन एरो यहाँ पे बन के आ जाता है। अगर यहाँ पे इसको अनचेक रखेंगे तो यहाँ पे ड्रॉप डाउन एरो यहाँ पे बन के नहीं आएगा, तो इसको चेक रखेंगे दोनों को और यहाँ पे अप एरो की यहाँ पे क्लिक करेंगे।
यहाँ पे क्लिक करने के बाद डेटा वैलिडेशन, हमें यहाँ पे किसकी लिस्ट चाहिए, तो हमें यहाँ पे name, roll number, English, Hindi, maths ये चाहिए, इसकी लिस्ट चाहिए। तो हम क्या करेंगे, इनको सिलेक्ट करेंगे। ये देखो सिलेक्ट किए, सिलेक्ट करने के बाद ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद डाउन एरो की यहाँ पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये रेंज यहाँ पे आ जाएगी। इसके बाद ओके पे क्लिक करेंगे। ओके पे क्लिक करने के बाद ये देखो यहाँ पे ड्रॉप डाउन एरो की यहाँ पे बन के आ जाएगी। यहाँ पे हम क्लिक करेंगे तो जो जो हमने सेलेक्ट किया था, ये देखो name, roll number, English, Hindi, maths, इन सभी की लिस्ट यहाँ पे आ जाएगी। ये देखो यहाँ पे क्लिक किया तो ये लिस्ट बन के आ गई है, name, roll number, English, Hindi, maths, ये सारी लिस्ट यहाँ पे बन के आ गई है। इसको हम डिलीट करते हैं, ये ये डिलीट किया। अगर हम ये चाहते हैं कि रमन का रो नंबर यहाँ पे आ जाए तो हम यहाँ पे लिस्ट पे क्लिक करेंगे। लिस्ट पे क्लिक करने के बाद रो नंबर पे क्लिक करेंगे तो ये देखो ये रो नंबर आ गया। अगर हमें यहाँ पे इंग्लिश के इसके नंबर चाहिए, ये देखो इंग्लिश के 86 है, तो हम यहाँ पे ड्रॉप डाउन एरो की यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे इंग्लिश पे क्लिक किया तो ये देखो इंग्लिश के मार्क्स आ गए। हिंदी के चाहिए तो हम यहाँ पे हिंदी पे क्लिक करेंगे, ये देखो हिंदी पे क्लिक किया, ये हिंदी के आ गए। मैथ्स के चाहिए तो फिर हम यहाँ पे मैथ्स के क्लिक करेंगे, ये मैथ्स के आ जाएंगे। अगर हमें यहाँ पे नेम कि ये नेम किसका है, तो नेम को देखना है तो हम यहाँ पे नेम पे क्लिक करेंगे। ये देखो नेम पे क्लिक किया तो नेम यहाँ पे रमन है। ये अगर ये तीन सब्जेक्ट दिए गए हैं, इन तीन सब्जेक्ट में किसी सब्जेक्ट को हम यहाँ पे चेंज करते हैं तो ये जो ड्रॉप डाउन लिस्ट यहाँ पे बनी हुई है तो यहाँ पे ये सब्जेक्ट चेंज हो जाएगा। ये देखो जैसे इंग्लिश है, यहाँ पे क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद कंप्यूटर साइंस यहाँ पे लिखेंगे, सी एस, ये कंप्यूटर साइंस लिखा। लिखने के बाद जब हम यहाँ पे लिस्ट को ओपन करेंगे, ये देखो लिस्ट को ओपन किया तो ओपन करने के बाद ये देखो यहाँ पे इंग्लिश की जगह यहाँ पे कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट आ गया है। तो जो भी हम यहाँ पे डेटा में चेंज करते हैं वो चेंजिंग यहाँ पे आ जाती है। तो इस वीडियो में हमने hlookup formula के बारे में जाना। अगर आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel. धन्यवाद।